हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों। आपके बीए और B.COM1st year में हिंदी अनिवार्य लगा हुआ है, यानी प्रयोजन मूलक हिंदी, और उसी प्रयोजन मूलक हिंदी में आपके गद्यवीथी नामक एक पुस्तक लगी हुई है। वो पुस्तक आपके जब एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आते हैं उसमें से व्याख्याएं पूछी जाती है, ठीक है। तो उन व्याख्याओं को समझने के लिए, उन व्याख्याओं को सफलता से, सरलता से हल करने के लिए हमें क्या करना है कि पहले मैं आपको ये जितने भी गद्यवीथी के जो पाठ हैं इनका पाठ परिचय और कवि परिचय, लेखक परिचय पढ़ाऊंगी। उसके उपरांत हम इन जो पाठ है आपके चैप्टर है उनका अध्ययन करेंगे, ठीक है। बीए फर्स्ट ईयर और B.COM1st year दोनों में आपके हिंदी अनिवार्य हैं। तो इसमें जब आपके एग्ज़ाम में जो पेपर आता है उसमें व्याख्या वाला भाग आपके गद्यवीथी में से आता है। तो आज हम पढ़ेंगे जैनेंद्र कुमार, यानी कि जैनेंद्र कुमार का जो आपके इसमें चैप्टर लगा हुआ है वो है पाजेब। पाजेब कहानी है और जैनेंद्र कुमार का जो पहले हम कवि पाठ परिचय और पढ़ेंगे और उसके उपरांत इनका चैप्टर पढ़ेंगे। देखिए, जैनेंद्र कुमार, जैनेंद्र जी का जन्म अलीगढ़ जिले के कोड़ियागंज में मध्य श्रेणी के एक जैन परिवार में हुआ। इनकी प्रारंभिक शिक्षा हस्तिनापुर के जैन गुरुकुल में संपन्न हुई। अब आपको जब आप व्याख्या करते हैं उससे पहले आप सप्रसंग लिखते हैं तो उसमें आपको जैनेंद्र जी का कुछ छोटा सा परिचय लिखना होगा। जैसे उनका जन्म कहाँ हुआ? कोड़ियागंज में हुआ, ठीक है। तत्पश्चात इन्होंने प्राइवेट रूप से मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। मैट्रिक परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद वे हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में प्रविष्ट हुए और वहाँ द्वितीय वर्ष में जब पहुँचे तब गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लेने के कारण इन्हें कारावास में रहना पड़ा। अपने जेल जीवन में ही जैनेंद्र जी साहित्य रचना में प्रवृत्त हो गए, यानी कि जेल में रहते हुए इन्होंने साहित्य की रचना की है। किसने? जैनेंद्र कुमार ने। सन 1928 में विशाल भारत में इनकी पहली कहानी खेल प्रकाशित हुई। तो आपको ये भी लिखना है सप्रसंग में कि 1928 में जैनेंद्र कुमार की जो पहली कहानी है खेल, वो प्रकाशित हुई। किसमें प्रकाशित हुई? विशाल भारत पत्रिका में। इन्हीं दिनों अपना उपन्यास परख भी प्रकाशित हुआ। तो इन्हीं दिनों किसका? जैनेंद्र कुमार का जो उपन्यास है परख, वो भी प्रकाशित हुआ। तो ये भी आपको सप्रसंग में लिखना है।
जिस पर हिंदुस्तानी एकेडमी प्रयाग द्वारा पाँच सौ रुपये का पुरस्कार प्रदान किया गया। हिंदुस्तानी एकेडमी प्रयाग द्वारा इन्हें परख उपन्यास पर पाँच सौ रुपये का पुरस्कार प्रदान किया गया। आपके एक लघु उपन्यास मुक्ति बोध पर भी साहित्य अकादमी नई दिल्ली का पाँच हजार रुपये का पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इनकी मुक्तिबोध उपन्यास है जिन्हें भी इन्हें पुरस्कृत पुरस्कृत किया गया, यानी कि विशाल भारत में इनकी खेल कहानी प्रकाशित हुई जिसको पहली कहानी कहा जाता है। उसके उपरांत इनका मुक्तिबोध और परख उपन्यास प्रकाशित हुआ। आगे हिंदी साहित्य को जैनेन्द्र जी की देन बहुमुखी है। यह मुख्यतः कथाकार के रूप में ही प्रसिद्ध है। कथाकार यानी कहानीकार के रूप में प्रसिद्ध है कौन? जैनेंद्र कुमार। किंतु इन्होंने विचार प्रधान बहुसंख्यक निबंधों की रचना भी की है, यानी कि इन्होंने निबंध भी लिखे हैं। किस प्रकार के? विचार प्रधान निबंध लिखे हैं। ध्रुव यात्रा, फांसी, एक रात, वातायन, दो चिड़िया, नीलम देश की राजकुमारी, जय संधि, पाजेब आदि इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। तो आप कहानी संग्रह को याद रखेंगे क्योंकि आपके पाठ्यक्रम में पाजेब कहानी लगी हुई है, किसकी? जैनेंद्र कुमार की। तो आपको इनके जो मुख्य कहानी संग्रह है उनका आपको नाम याद रखना है। यदि आपके परीक्षा में प्रश्न पूछा जाए कि जैनेंद्र कुमार द्वारा रचित कहानी पाजेब में बाल मनोविज्ञान का चित्रण हमें मिलता है, तो उसमें आपको प्रारंभ में एक संक्षिप्त में इनका परिचय देते हुए इनके प्रमुख कहानी संग्रह, इनकी जो पहली रचना है, पहली जो इनकी कहानी है खेल, तो इन सब का आपको लघु परिचय देना है इनका प्रारंभ में। इसी प्रकार इनके उपन्यासों में त्यागपत्र, परख, सुनीता, कल्याणी और जयवर्धन विशेष प्रसिद्ध हैं। तो ये परिचय भी आप दे सकते हैं कि इनके प्रमुख उपन्यास कौन-कौन से हैं। जैनेन्द्र के विचार, प्रस्तुत प्रश्न, जड़ की बात, साहित्य का श्रेय और प्रेय आदि इनके निबंध संग्रह हैं, जिन जिनमें समाज की विविध समस्याओं को दार्शनिक दृष्टिकोण से देखा गया है। समय और हम तथा इस्ततर इनकी नवीन रचनाएं हैं। तो इस प्रकार जब भी आप किसी भी प्रश्न की लिखने, जब उनका प्रारंभ करते हैं यानी प्रश्न का उत्तर लिखना शुरू करते हैं, तो थोड़ा सा आपको वहाँ पर लेखक परिचय यानी कि लेखक के बारे में जो उसकी रचनाएं हैं, उसका जन्म स्थान है, उसके बारे में अगर आप लिखते हैं तो वो एक अच्छी शुरुआत मानी जाती है। आगे देखिए, प्रेमचंद्रोत्तर कहानीकारों में कहानी की धारा को नई दिशा में प्रवृत्त करने वालों में जैनेन्द्र जी का प्रमुख स्थान है। इनकी कहानियों का शिल्प विधान नूतन है तथा कलात्मक उत्कृष्टता लिए हुए हैं। दर्शन और मनोविज्ञान आपके कथा साहित्य की प्रमुख विशेषता है। देखिए, दर्शन और मनोविज्ञान है ना, तो इनके उपन्यासों में खास करके मानव मन के मनोविज्ञान को दर्शाया गया है। फलतः वे किसी भी समस्या को यथातथ्य रूप में न ग्रहण कर उसकी अतल स्पर्शी गहराई में झांक कर देखते हैं और उस गहराई में उपलब्ध मानवीय सत्य की उनकी कहानी का मूल स्वर बनकर मुखरित होता है। जैनेन्द्र जी हिंदी कहानी को मनोवैज्ञानिक धरातल पर ला खड़ा किया है। इनकी मनोवैज्ञानिक पद्धति इनके दार्शनिक चिंतन एवं मनन की ही प्रतिफल है। प्रेमचंद्र युग के कथा साहित्य में जहाँ सामाजिक भावना की प्रधानता मिलती है, वहाँ जैनेन्द्र जी के साहित्य में व्यक्ति को उचित महत्व दिया गया है। देखिए, जो प्रेमचंद जो युग था उसमें कथा साहित्य में कहाँ हमें सामाजिक भावना मिलती है, है ना। सामाजिक भावना मतलब कि समाज में होने वाले परिवर्तन, समाज में होने वाली बुराइयां और जितनी भी चीज़ें हैं सामाजिक रूप से वो हमें प्रेमचंद युग में मिलती है। परंतु जो जैनेंद्र कुमार के साहित्य में हमें क्या मिलता है, व्यक्ति विशेष, व्यक्ति के मनोविज्ञान, व्यक्ति के मन की जो भावनाएं हैं, है ना, उन सारी चीज़ों को हम जैनेंद्र कुमार के साहित्य में देख सकते हैं। इनकी कहानियों को के पात्र विशिष्ट व्यक्तित्व लिए रहते हैं। जैनेन्द्र जी की भाषा सुव्यवस्थित और शैली व्यंग्यान व्यंग्य प्रधान है। कथोपकथन में कल्पना और भावुकता की अपेक्षा बौद्धिकता की प्रधानता मिलती है। तो अगर भाषा की बात की जाए तो जैनेन्द्र जी की भाषा सुव्यवस्थित और शैली व्यंजना प्रधान है, ठीक है। कथोपकथन में कल्पना और भावुकता की अपेक्षा बौद्धिकता की प्रधानता मिलती है, यानी कल्पना कम है और बुद्धिक बौद्धिक स्तर पर किसी भी समस्या को आंका जाता है। वस्तुतः जैनेन्द्र जी की कहानी कला में पाठकों को अपनी ओर आकर्षित करने की अद्भुत क्षमता है। वे हिंदी कहानी साहित्य के एक प्रतिभाशाली और उत्कृष्ट कहानीकार हैं, ठीक है। ये हो गया आपके लेखक परिचय एक सामान्य सा। इसके उपरांत अब हम पढ़ेंगे कहानी जो इनकी जैनेंद्र कुमार की है पाजेब, उनका उसका सारांश पढ़ेंगे।
तो शुरू करते हैं हम जैनेंद्र कुमार की मनोवैज्ञानिक, बाल मनोवैज्ञानिक कहानी पाजेब का सारांश। पाजेब पाजेब जैनेन्द्र जी की एक उत्कृष्ट मनोवैज्ञानिक कहानी है। पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, जब भी आप लिखें एग्ज़ाम में, व्याख्या करें या फिर प्रश्न का उत्तर लिखें, कि जो जैनेंद्र कुमार की पाजेब कहानी है ये किसकी है। पहले तो ये याद रखना है कि ये जैनेंद्र कुमार की है, और आपको ये भी याद रखना है कि ये एक मनोवैज्ञानिक कहानी है, ठीक है। पाजेब खो जाने जैसी एक छोटी सी घटना को लेकर इस प्रकार की एक मार्मिक मनोवैज्ञानिक कहानी रच डालना जैनेन्द्र जी की कथाशिल्प विषयक अद्भुत क्षमता का परिचायक हैं। देखिए, एक छोटी सी पाजेब या छोटी सी चीज़ है पाजेब का खो जाना, उसके पीछे बाल मनोविज्ञान को बहुत ही सफलता से जैनेंद्र कुमार ने दर्शाया है। प्रस्तुत कहानी में बाल मन की क्रियाओं और उसके गूढ़ अंतर्द्वंद को जिस सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक रेखाओं द्वारा उकेरा गया है, वह कहानी लेखक की सूक्ष्म सूझ और चित्रण क्षमता का परिचायक है। मन की भीतरी परतों को प्याज के छिलके की भांति एक एक कर खोलने में जैनेन्द्र जी सिद्धहस्त हैं। यानी कि मन की जो हमारी भावनाएं होती हैं, अलग अलग भावनाओं अलग अलग स्तर पर किस प्रकार से प्रकट होती है, किस प्रकार से छिपाई जाती हैं, परिस्थितियों में किस प्रकार से हम की हमारी मन की स्थिति होती है, उन सबका परिचय जैनेंद्र कुमार की कहानियों में और उपन्यासों में हमें मिल जाता है। घर से अचानक पाजेब के गुम हो जाने पर लेखक का संदेह अंततः अपने छोटे बच्चे आशुतोष पर ही जाता है। पाजेब कहानी के जो पात्र हैं, मुख्य पात्र वो कौन है? इसमें आशुतोष नाम का एक छोटा बालक है, आठ वर्ष का, तो ये मुख्य पात्र है पाजेब कहानी का। तो आशुतोष पर ही जाता है। वह अपने पुस्तकीय मनोविज्ञान के सिद्धांतों का आश्रय लेकर बालक आशुतोष से पाजेब की चोरी का अपराध स्वीकार करा लेते हैं और अपनी सफलता पर प्रसन्न भी होता है, किंतु उसके किताबी मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का पर्दाफाश तब हो जाता है जब बुआ अपने साथ भूल से ले गई पाजेब लेखक को लौटाती है। मतलब इस कहानी में क्या होता है, पाजेब खो जाती है, आशुतोष की छोटी बहन है उसकी, और आशुतोष पर इस पाजेब को खो जाने का आरोप लगाया जाता है। परंतु हमें पता है कि जो छोटे बालक होते हैं आठ नौ वर्ष के, सात वर्ष के, वो तर्क नहीं रख सकते, अपनी बात को स्पष्ट रूप से रख नहीं सकते, तो वो उसको स्वीकार कर लेता है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बच्चे के जो मनोविज्ञान है उसको बहुत ही सूक्ष्मता से दर्शाया है जैनेंद्र कुमार ने। और अंत में क्या होता है, पाजेब आशुतोष के पास नहीं होती और किसके पास होती है, वो बुआ के साथ गलती से चली जाती है। इस भांति इस कहानी इस भांति इस कहानी में एक और बालक आशुतोष के मानसिक ऊहापोह का सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक चित्रण है तो दूसरी ओर लेखक के पुस्तवी, पुस्तकीय मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों को व्यवहारिक जीवन में चाहे जब तब अपनाने पर भी एक चुभता हुआ व्यंग्य है। यानी कि पुस्तकीय जो ज्ञान है, पुस्तकीय जो मनोविज्ञान है, उसके आगे मतलब कि जो एक वास्तविक मनोविज्ञान होता है, बालक आशुतोष के मन की जो स्थिति है उसको भी लेखक समझ नहीं पाए। पुस्तकीय ज्ञान के आधार पर उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि मैं इस तरह से पूछूंगा तो शायद आशुतोष बता देगा, परंतु पुस्तकीय ज्ञान भी कम पड़ गया आशुतोष के मनोविज्ञान के आगे। यानी कि उसके मन की स्थिति को जैनेंद्र कुमार जो कि स्वयं लेखक हैं वो नहीं समझ पाए। कहानी का प्रारंभ आकर्षक एवं कौतूहल वर्धक है और यह कौतूहल कहानी के अंत तक बना रहता है। कहानी में व्याप्त इस कौतूहल जनक परिस्थिति का विस्फोटक बड़े नाटकीय अंदाज से होता है, जबकि लेखक की बुआ अपने साथ भूल से ले गई पाजेब उसे लौटाती है। इस भांति आकस्मिक घटना संयोग का सहारा लेकर प्रस्तुत कहानी के ताने बाने को बड़ी बारीकी से बुना गया है। इस कहानी की एक अन्य विशेषता वर्णन शैली की चारुता एवं उसकी संक्षिप्तता तथा चुस्त संवाद योजना है, जिसके सहारे कहानी का कथानक तो गति प्राप्त करता ही है, साथ ही पात्रों के मनोभावों को अभिव्यक्त करने में भी सक्षम है। यानी कि पात्रों के जो मन के भाव हैं, अलग-अलग पात्रों के किस प्रकार के मन के भाव हैं, उसको अभिव्यक्त करने में ये कहानी पूरी तरह से सक्षम है। प्रस्तुत कहानी की भाषा शैली भी सहज, प्रभावमयी एवं व्यंजना प्रधान है। छोटी-छोटी वाक्य रचना में सार्थक सार्थक एवं व्यंजना प्रधान शब्द मणियों से पिरोए जान पड़ते हैं। तो यानी कि इस कहानी में मूल रूप से क्या है, बाल मनोविज्ञान का चित्रण किया गया है।